तो hello gamer, it is me Cellzo और gta 5 के एक और एक एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। तो जिन लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी तो उनको पता होगा कि भाई यहाँ पर हमने एक बहुत ही luxury car showroom बाय कर लिया है जो कि rolls royce का है। और आपको पता ही है rolls royce कार कितनी कितनी ज़्यादा एक्सपेंसिव और लग्जरी होती है। तो भाई अब उसका शोरूम हमने यहाँ पर बाय कर लिया है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पर हमने car showroom तो बाय करा ही था, यहाँ पर हमने ना दो गोल्ड रंग की rolls royce भी बाय करी थी जो हमने car showroom के अंदर रखी हुई है। और उसके करके भाई यहाँ पर कस्टमर इतने ज़्यादा देखने के लिए आ रहे हैं ना, इतनी ज़्यादा भीड़ लग रही है हमारे car showroom में कि उसके खातिर भाई मेरे को ना यहाँ पर ढेर सारे गार्ड को हायर करना पड़ गया अपने car showroom के लिए। और भाई यहाँ पर मैंने ना काफ़ी कुछ नई चीज़ें अपने car showroom में लगाई हुई है जो मैं आपको वहाँ जाके दिखाऊंगा। फिलहाल तो भाई अभी हम यहाँ पर थोड़ा सा नहा लेते हैं और नहाने के बाद भाई हम जाएंगे अपने car showroom की तरफ। और यहाँ पर मैं आपको एक और एक बात बता दूँ कि आज के दिन ना भाई हमारा जो लेस्टर है उसने भाई अपने ऑफिस में पार्टी रखी हुई है, क्योंकि भाई उसने यहाँ पर ना एक नई गाड़ी बाय करी है।
Good as the day we met, only with slightly new clothes.
हालांकि भाई यहाँ पर सब लोग मेरे से भी पार्टी मांग रहे थे क्योंकि भाई यहाँ पर लेस्टर ने तो खाली कार ही बाय करी है, लेकिन मैंने तो भाई पूरा का पूरा car showroom बाय कर लिया है और अभी तक किसी को पार्टी नहीं दी है। खैर भाई यहाँ पर हम पार्टी तो उनको बाद में देते जाएंगे, फिलहाल तो भाई हम यहाँ पर पार्टी के लिए रेडी हो जाते हैं। और मैं ये गंदे कपड़े तो बिल्कुल भी नहीं पाने वाला हूँ। एक मिनट भाई, हमारी नौकरानी को देखो भाई, ये यहाँ पर बैठ के टाइम पास करती है, कोई काम वगैरह नहीं करती और पगार ये पूरी हमसे ले लेती है। तो ठीक है भाई, किस में जाए अपने car showroom की तरफ। और हाँ, यहाँ पर तो मैं आपको बताने ही भूल गया कि भाई यहाँ पर हमने ब्रांड न्यू KTM bike ले ली है और ये भाई क्या लगती है, एकदम ही खतरनाक। तो मैं सोच रहा हूँ भाई आज अपने car showroom में इसी में बैठ के चलते हैं। वैसे ये वाली बाइक है ना भाई मेरी सबसे ज़्यादा बेस्ट बाइक है, हालांकि ज़्यादा बाइक तो नहीं है मेरे पास, वो हम धीरे धीरे यहाँ पर ले लेंगे। लेकिन भाई KTM bike ना यार एकदम ही ज़बरदस्त है। इसकी आप लुक देखो भाई कितनी ज़्यादा अल्टीमेट होती है। ऊपर से भाई इसकी पिकअप ना इतनी ज़्यादा तेज़ है, मैं आपको क्या बताऊँ। मैंने इसको जब चलाया था ना, जब इसके हमने टेस्टिंग करी थी तो भाई ये 300 तक पहुंच गई थी। और मैं आपको बता दूं 300 की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन एक मिनट भाई, ये हस्की हमारा कहाँ जा रहा है अपने आप? लगता है भाई इसको पोटी वगैरह आई है तो ये वहाँ करने गया है। इसको मैंने सिखाया हुआ है, जब भी इसको पोटी आती है ना तो ये बगल वाले के घर में ही करता है, तो ये चीज़ मैंने इसको सिखा दी है। तो भाई अब हम जा रहे हैं यहाँ पर, हाँ हमको जाना था अपने car showroom की तरफ, लेकिन उससे पहले भाई यहाँ पर हम अपने लिए कपड़े खरीद लेते हैं क्योंकि आज लेस्टर की पार्टी है, तो ये गंदे कपड़े पाकर तो मैं बिल्कुल भी नहीं जाने वाला हूँ। हम यहाँ पर कोई ब्रांड न्यू एक सूट बाय करेंगे जो भाई मेरे पे जचेगा, ठीक है। तो बाइक को यहाँ साइड पे रोक लेते हैं। भाई अगर आप यहाँ पर कभी भी टाउन में आते हो ना, आपको सूट बाय करना है तो ये वाली जगह से बाय करो, बहुत ही ज़्यादा लग्जरी सूट आपको देते हैं, एकदम ही खतरनाक। तो बेस्ट फिटिंग होती है इनके सूट की, ठीक है। तो यहीं से मैं भाई सूट लेना पसंद करता हूँ।
तो देखते भाई कौन सा सूट हम आज लेंगे। नहीं नहीं पूरा लेना हमको, तो नेवी सूट लेते, सुना बहुत है इसके बारे में।
I can tell you have good taste.
तो ये वाला सूट देखो कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है नेवी सूट, लेकिन भाई इसका रेट देख लो आप, पाँच हज़ार पाँच सौ डॉलर, इतना महंगा सूट है। तो चलो कोई बात नहीं भाई, पार्टी के लिए बेस्ट सूट है और हमने ये बाय कर लिया है। तो इसके साथ के भाई हम यहाँ पर जूते भी बाय कर लेते हैं जो इस सूट पे मस्त लगेगा, ठीक है। तो ब्लैक रंग के जूते ज़्यादा हाँ ये वाले बढ़िया लग रहे हैं, ठीक है भाई, लेकिन इसका भी रेट काफ़ी ज़्यादा है, आठ सौ डॉलर के जूते भाई, इतने महंगे जूते, मतलब भाई ये चमड़े के जूते या सोने के जूते जो इतने ज़्यादा महंगे बेच रहे हैं। खैर भाई यहाँ पर हमने कपड़े वगैरह ले लिए, जूते वगैरह ले लिए, पार्टी के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके। लेकिन अभी फ़िलहाल हम जाएंगे अपने कार शोरूम की तरफ, क्योंकि वहाँ पर हमें अपने बिजनेस को भी संभालना है। वैसे मैं आपको बता दूं भाई, यहाँ पर हमने जो दो रोल रॉयल्स ली थी उनमें से एक बिक चुकी है और भाई वो हमारे भाई मैनेजर ने बेची थी पूरे 10 मिलियन डॉलर की, तो भाई मज़ा आ गया। वैसे मैं आपको बता दूं भाई, यहाँ पर हमने जो रोल रॉयल्स खरीदी थी उनमें से एक रोल रॉयल्स की कीमत 7 मिलियन डॉलर थी और भाई यहाँ पर हमने उसे बेच दिया 10 मिलियन डॉलर में, तो सीधा भाई हमें यहाँ पर 3 मिलियन डॉलर का फ़ायदा हो गया और ये फ़ायदा बहुत बहुत ज़्यादा है। तो बस यार ऐसे अगर हम यहाँ पर गाड़ी बेचते जाएंगे ना तो कुछ ही दिनों में हम भाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अमीर हो जाएंगे। फिलहाल अभी तो हमें यहाँ पर लेस्टर के यार पार्टी में भी जाना है, तो यार वहाँ पर भाई काफ़ी कुछ हंगामा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर हम चारों के चारों दोस्त मिलेंगे। मैं होऊंगा, Franklin होगा, लेस्टर होगा, अपना भाई Trevor भी होगा वहाँ पर। तो देखते भाई किस तरह की पार्टी होगी। पार्टी का सारा का सारा बंदोबस्त हमारे लेस्टर ने करा है, तो मुझे नहीं पता पार्टी किस तरह की होगी, लेकिन पार्टी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, ठीक है। तो मेरा जो कार शोरूम है यहीं कहीं होना चाहिए। एक तो भाई नया नया कार शोरूम लिया है, मुझे पता भी नहीं है रास्ता। हाँ तो यहाँ, हाँ यही है रास्ता मेरे ख्याल से, आ, हाँ यही है। तो चलो भाई यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं अपने कार शोरूम की तरफ और देखो भाई यहाँ पर भीड़ देखो आप कितनी ज़्यादा लग चुकी है। ऊपर से भाई यहाँ पर आप गार्ड देखो हमने कितने ज़्यादा हायर कर लिए, क्योंकि यार यहाँ पर ना भीड़ ज़्यादा तो सिक्योरिटी भी आपको ज़्यादा रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो बाइक को हम थोड़ा साइड पे रोक लेते हैं, ठीक है भाई। बाइक को हमने साइड पे खड़ा दिया है और यहाँ पर देखो भाई कितनी ज़्यादा भीड़ लगी हुई है। और यहाँ पर हमने कुछ नए रो रोल्स भी मंगा के रखी हुई है जो एकदम अलग अलग है, ठीक है। वो सब हम देखेंगे बाद में, लेकिन पहले मैं आपको थोड़ा बाहर का दिखा देता हूँ कि हमने यहाँ पर देखो कितने ज़्यादा गार्ड हायर करे और सबके हाथों में भाई मशीन गन है। तो कोई भी अगर यहाँ पर चोरी चकारी करने की कोशिश करेगा ना तो पेला जाएगा। तो अभी तो फिलहाल भाई हमने यहाँ पर चार रोल रॉयल्स रखी हुई है। एक तो हमारी गोल्ड की बिक चुकी है, लेकिन एक अभी भी शोकेस पे रखी हुई है। और यहाँ पर आप रंग देखो इनके गाड़ियों के कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। वैसे ये वाली गाड़ी आपने मेरे घर में भी देखी होगी, तो ये गाड़ी भी मैंने ऑर्डर करी थी क्योंकि मुझे ये ऐसी गाड़ियाँ ना बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन भाई यहाँ पर आप बाकी की गाड़ियाँ देखो कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है।
रेड वाले को देखो भाई, इसका रंग कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। वैसे ब्लू वाली भी कुछ खास बुरी नहीं है, ब्लू वाली भी काफ़ी ज़्यादा डिमांड में है। देख रहे हो भाई कितनी ज़्यादा खतरनाक लग रही है। और रेड वाले की तो आप बात ही छोड़ दो भाई, इसको तो मेरे को बेचने तक का मन नहीं कर रहा, इतनी ज़्यादा धांसू लग रही है। देख रहे हो भाई, मतलब भाई यहाँ पर जो rolls royce की गाड़ी की लुक होती है ना, एकदम खतरनाक लुक होती है, पूरी लग्जरी लुक होती है। जैसे आप ये वाली गाड़ी को देख रहे हो, पूरी गोल्ड की है और इसी से भाई कस्टमर ना अट्रैक्ट हो रहे हैं। हमारे शोरूम में जो इतने ज़्यादा कस्टमर आ रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ गोल्ड गाड़ी को देख के आ रहे हैं। तो मैं अब आपको बाहर की तरफ भी ले चलता हूँ कि बाहर की तरफ आपने क्या क्या रखा हुआ है। तो जैसे कि आप देख रहे हो भाई, यहाँ पर हमने गार्ड वगैरह तो हायर करे ही हुए, लेकिन भाई यहाँ पर ना हमने देखो ट्रक वगैरह भी ले लिया है, जिससे भाई हम यहाँ पर अपनी गाड़ी को डिलीवरी कर सकते हैं पते में, जिन जिन्होंने भाई यहाँ पर ना गाड़ियों का ऑर्डर दिया हुआ है। और यहाँ पर देखो हमने एक टो ट्रक भी ले लिया है, जिससे भाई अगर यहाँ पर कोई गाड़ी ख़राब होती है जो चल नहीं सकती है, तो इससे भाई हम टो करके ना अपने कार शोरूम में ला सकते हैं और उसको रिपेयर वगैरह करके वापस से भाई उसके ओनर के पास छोड़ सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये वाला ट्रक भी हमने रखा हुआ है और यहाँ पर मैंने इसको इसलिए रखा हुआ है कि कभी-कभी यहाँ पर ना खाली एक ही गाड़ी का ऑर्डर आता है, तो वो बस हम इसमें लोड करवा के पते में छोड़ सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं अंदर की तरफ और यहाँ पर बात करते हैं हमारे मैनेजर से और उससे पूछते हैं कि यहाँ पर जो कस्टमर आ रहे हैं वो कौन सी गाड़ियों की ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, ताकि भाई उसके मुताबिक ना हम यहाँ पर वो वाली गाड़ी का ऑर्डर कर ले और उसके बाद भाई यहाँ पर हम उन्हें बेचना शुरू कर दें, ठीक है। और ये सब हमें मैनेजर से पता लगेगा क्योंकि मैं ज़्यादा टाइम तो यहाँ पर रहता नहीं हूँ। ये पूरा का पूरा जो हमारा कार शोरूम है वो हमारा मैनेजर ही संभालता है, तो उसको भाई यहाँ पर ज़्यादा नॉलेज है, तो उससे जाके भाई हम बात कर लेते हैं। और वैसे भी यहाँ पर हमें ये भी देखना है कि आज यहाँ पर किसी ने कोई गाड़ी डिलीवरी करी कि नहीं करी, तो ये सब भाई हमें हमारा मैनेजर बताएगा। तो चलते हैं अपने मैनेजर के ऑफिस की तरफ और देखते भाई यहाँ पर वो हमें क्या बताता है। तो सामने की तरफ हमारा मैनेजर खड़ा हुआ है, तो फटाफट उससे बात कर लेते हैं। तो गाइस भाई यहाँ पर मेरी बात हो चुकी है हमारे मैनेजर से और यहाँ पर भाई हमें ना एक गाड़ी का ऑर्डर दे के आना है जो रेड रंग की rolls royce है। वैसे मैं आपको बता दूं यार, वो वाली rolls royce तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद थी, पर चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर हमें वो कस्टमरों को देनी है और साथ ही साथ भाई यहाँ पर हमें उनसे पेमेंट भी लेके आनी है। तो किधर गई हमारी रेड रंग की rolls royce? वैसे मैं आपको बता दूं भाई ये वाली यार rolls royce मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी, क्योंकि उसका जो रेड रंग का रंग है ना भाई वो तो भाई मेरे सीधा दिल को लग गया था और मेरा मन नहीं था इस गाड़ी को बेचने का। मेरा मन था भाई इसको मैं अपने पास पर्सनली रखूं, पर चलो कोई बात नहीं यार, इसको बेचना तो पड़ेगा। अगर हमें यहाँ पर कार शोरूम में भाई यार कमाई वगैरह करनी है तो गाड़ियों को बेचना होगा, ठीक है। मैं अपने पास सारी गाड़ियाँ नहीं रख सकता जो जो मुझे पसंद है, हमें भाई यहाँ पर गाड़ियों को बेचना होगा। लेकिन भाई इस गाड़ी की आप लुक देखो यार कितनी ज़्यादा ज़बरदस्त है, मेरा तो मन ही नहीं कर रहा है इसको बेचने का, पर यहाँ पर एक बिजनेसमैन ने इसको भाई ऑर्डर कर लिया है तो हमें यार इसको दे के आना पड़ेगा। लेकिन भाई यहाँ पर इसके हमें अच्छे खासे पैसे मिल चुके हैं। ये भाई हमने ना यहाँ पर पाँच मिलियन डॉलर में बेच दी है और भाई यार इतना पैसा इसे मिल रहा है तो उसको बेचना तो पड़ेगा।
एक मिनट यार, इसको निकालने में ना दिक्कत काफ़ी ज़्यादा आती है तो उसको थोड़ा घुमा के निकाल लेते हैं। और यहाँ पर भाई अगर आप देख रहे होंगे तो हमारा ये जो फ्लोर है ना भाई, इसमें टायरों के निशान ही नहीं आते। तो ये फ्लोर की सबसे ज़्यादा बढ़िया बात है कि यहाँ पर भाई आप जितनी मर्जी गाड़ियों को यहाँ से वहाँ कर लो, टायरों के निशान तक नहीं आएंगे। लेकिन भाई ये जो हमारा car showroom है ना, जहाँ तक मुझे लगता है थोड़ा छोटा सा हो गया। एक तो भाई यहाँ पर जो रोड रोल्स गाड़ियाँ होती हैं उनकी हाइट देखो, उनकी लेंथ देखो कितनी ज़्यादा होती है, और ये car showroom यार थोड़ा छोटा हो गया, ठीक है। लेकिन भाई यहाँ पर आप इसकी लुक देखो कितनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, धूप में तो ये और ज़्यादा शाइन कर रही है। मेरा मन तो इसे बेचने का बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, पर चलो कोई बात नहीं, हम इसको बेच देते हैं, लेकिन ऐसी एक नई रोल रॉयल्स हम अपने पास ज़रूर रखेंगे। तो फटाफट से भाई यहाँ पर हम ट्रक को निकाल लेते हैं, क्योंकि इसको हम ट्रक पे लोड करने वाले हैं, क्योंकि इसको डिलीवरी करने के बाद मैं पैदल तो बिल्कुल भी नहीं आने वाला हूँ, इसलिए भाई यहाँ पर हमको ट्रक को ले जाना पड़ेगा अपने साथ। और इसमें भाई हम अपनी रो रोल्स को लोड करेंगे और उसके बाद इसको इसके पते में छोड़ के आएंगे, ठीक है। इसके पैसे हमें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिले, तो इसमें बिल्कुल भी स्क्रैच नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो भाई यहाँ पर हम फटाफट से लोड करवाते गाड़ी को इस ट्रक में और चलते इसको डिलीवरी करने। तो गाइस फाइनली यहाँ पर हमने अपनी रो रॉयल्स को लोड करवा लिया ट्रक में और चलते इसको डिलीवरी करने के लिए। और उसके बाद भाई यहाँ पर हमको पार्टी पे भी जाना है, तो इस काम को हमको फटाफट से ख़त्म करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे भाई मैं आपको बता दूं कि पार्टी जो है वो शाम की है, लेकिन आपको पता ही है ऐसे काम करते करते टाइम का पता ही नहीं लगता। अरे भाई कैसे ड्राइव कर रहा है ये बंदा, पता नहीं भाई। मुझे एक बात तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आती है, जब भी यार मैं सोचता हूँ कि मेरी गाड़ी से किसी का भी एक्सीडेंट ना होना, मुझे भाई इस तरह के साइको ड्राइवर मिल ही जाते जो भाई अपने आप मेरी गाड़ी से अपनी गाड़ी को ठोक रहे होते। पता नहीं भाई क्या होगा हमारे लॉस सैंटोस का अगर इस तरह के भाई यहाँ पर जो ड्राइवर है बहुत ज़्यादा हो जाए। फिलहाल भाई मैं आपको बता रहा था, एक मिनट भाई यहाँ पर इतना ज़्यादा ट्रैफिक है, अरे यार इस तरह तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा और आज तो हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो ट्रैफिक व्रैफिक जाए भाड़ में। अरे यार फालतू में यहाँ पर टक्कर लगी गाड़ी से। खैर यहाँ पर मैं कह रहा था कि यहाँ पर इस काम में ना हमें पता नहीं कितना टाइम लगेगा, तो हमें फटाफट से इस काम को कंप्लीट करना पड़ेगा और इसके बाद हमें जाना लेस्टर के पार्टी में। पता नहीं भाई पार्टी किस टाइप की होगी, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है। ये सब पता हमारे लेस्टर को, उसने सब डिसाइड करा। अरे यार पता नहीं ये क्या हो रहा है, मेरी गाड़ी क्यों यहाँ पर ठुकी जा रही है। तो पता नहीं भाई मेरे को लेस्टर ने किस तरह की पार्टी रखी है, वहाँ पर उसने क्या क्या बंदोबस्त करा होगा। वैसे मैं उसकी ना, अरे यार लगता है भाई आज सारे के सारी गाड़ियाँ मेरे से ठुकने वाली है, मुझे लग तो यही रहा है।
तीन चार गाड़ियों को मैंने ठोक दिया है, ठीक है। फिलहाल भाई मैं आपसे ये कह रहा था कि मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता है लेस्टर की जो पार्टी है वो किस तरह की होने वाली है, और मुझे ये भी नहीं पता लेस्टर की गाड़ी है वो किस तरह की उसने मंगाई है। मैंने अभी तक गाड़ी के बारे में नहीं पूछा कि उसने गाड़ी कौन सी मंगाई है, किस तरह की गाड़ी है, कुछ भी नहीं पूछा है, वो हमें बाद में पता लगेगा। फिलहाल तो भाई हम फटाफट से गाड़ी को डिलीवरी करके आते हैं, क्योंकि मुझे लगता है ना भाई इसमें लगने वाला काफ़ी ज़्यादा टाइम, और मेरे को लगता है आज मेरी किस्मत कुछ ज़्यादा खास नहीं है, तो भाई फटाफट से इसको डिलीवरी करके आते हैं। हूँ भाई यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ड्राइविंग करने के बाद फाइनली हम पहुँच चुके हैं अपनी लोकेशन की तरफ, जहाँ पर भाई हमें इस गाड़ी को डिलीवरी करके आना है और उनसे बस पेमेंट वगैरह लेनी है। तो ये वाला काम भी अब ख़त्म होने वाला है। तो सामने जो घर दिख रहा है भाई ये अमीर वाला घर, तो ये उन्हीं का है जिन्होंने भाई इस गाड़ी को ऑर्डर करा है। तो मैं बेल वगैरह तो बिल्कुल भी नहीं बजाने वाला हूँ, हम सीधा भाई ट्रक को अंदर ही ले जाएंगे, ठीक है। कौन उतरेगा, कौन उतर के बेल बजाएगा, सीधा भाई ट्रक को अंदर ले जाओ। और इसको भाई यहाँ पर ये जो हमारी rolls royce है इसको दे देते हैं और पेमेंट वगैरह भी ले लेते हैं, ठीक है। वैसे भाई यहाँ पर इसके पास तो वैसे भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक यूनिक कारें रखी हुई है, लगता है काफ़ी ज़्यादा अमीर आदमी है ये। चलो कोई बात नहीं भाई, इससे फटाफट से बात कर लेते हैं, वैसे भी हम काफ़ी ज़्यादा लेट हो रहे हैं, तो फटाफट से इससे बात कर लेते हैं और पेमेंट वगैरह भी ले लेते हैं। तो गाइस भाई यहाँ पर हमने अपनी गाड़ी को डिलीवरी कर दिया है और पेमेंट वगैरह भी ले ली है, तो ये वाला काम हमारा ख़त्म हुआ। वैसे मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था अपनी ये वाली rolls royce को बेचने का, पर चलो कोई बात नहीं, बेच दिया, अच्छे दाम भी हमें मिल गए, तो ये वाला काम तो ख़त्म हो गया है। तो अब हमें यहाँ पर चलना चाहिए लेस्टर के ऑफिस। और भाई यहाँ पर मौसम देखो कितना ज़्यादा बिगड़ चुका है, मतलब यहाँ पर लगता है बारिश होने वाली है। फिलहाल भाई मैं आपको एक और एक बात बता दूं कि यहाँ पर जो लेस्टर है ना, पता नहीं भाई क्यों काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका है। वो भाई मेरे को फटाफट से अपने घर की तरफ बुला रहा है, मतलब अपने ऑफिस में बुला रहा है, पता नहीं क्या बात हो गई है, लेकिन वो बहुत बहुत ज़्यादा डरा हुआ है, पता नहीं क्या बात हो गई है। लगता है भाई यहाँ पर पार्टी में कुछ गड़बड़ी हो गई है या कुछ ना कुछ तो ऐसा हो गया है कि भाई यहाँ पर उसकी पूरी फट चुकी है। वैसे आपको पता है लेस्टर भाई छोटी छोटी बातों में डर जाता है, तो मुझे लगता नहीं ज़्यादा कुछ बड़ा हुआ होगा, लेकिन आपको पता है वो डरता कितना है, तो उसको तो भाई हर चीज़ ही बड़ी खतरनाक लगती है। कोई बात नहीं, हम ट्रक को छोड़ के आते हैं अपने ऑफिस में और वहाँ से अपनी केटीएम चखते हैं, क्योंकि ये ट्रक लेके तो मैं बिल्कुल भी नहीं जाने वाला हूँ पार्टी में, ठीक है। काफ़ी बेइज्जती हो जाएगी यार, rolls royce का ओनर है और ट्रक लेके घूमता है, ठीक है। तो यहाँ पर ट्रक को छोड़ते हैं हम अपने car showroom में और वहाँ से केटीएम लेके चलते हैं अपने लेस्टर के ऑफिस और देखते भाई यहाँ पर वो क्यों परेशान हो रहा है। वैसे मुझे लगता नहीं परेशान होने वाली कोई बात होगी, पर चलो कोई नहीं, अगर वो इतना ज़्यादा डरा हुआ है तो एक बारी जाके देख ही लेते हैं, ठीक है। तो गाइस भाई यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं अपने car showroom की तरफ, तो फटाफट से अपने ट्रक को खड़ाते हैं और चलते हैं लेस्टर के ऑफिस। लेकिन भाई आज मैं बता दूं हमारा जो आज का दिन है ठीक ठाक ही चला गया। हालांकि शुरू शुरू में मुझे लगा था कि आज का दिन ज़्यादा अच्छा नहीं जाएगा, लेकिन भाई जैसे हमने अपने जो कार की डिलीवरी करी ना, उससे जो पैसा मिला उसके बाद तो भाई मेरे को लग रहा है आज का दिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जाएगा। फिलहाल भाई आज का दिन अभी पूरा ख़त्म तो नहीं हुआ है, तो अभी कुछ भी नहीं कह सकते कि पूरा दिन किस तरह का जाएगा, लेकिन अभी तक का दिन तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चल रहा है। एक गाड़ी को हम डिलीवरी करके आ चुके हैं और मेरे को लगता है यहाँ पर हमें ना इसी तरह भाई हमारी कमाई होती जाएगी ना तो बहुत जल्द हम यहाँ पर ना बहुत बड़ा मेंशन भी बाय करने वाले हैं। और अगर बस इसी तरह से भगवान की कृपा रही, हमारे यहाँ पर गाड़ियाँ बिकती रही ना, तो बहुत जल्द बहुत बड़े बड़े मेंशन और भाई बड़े बड़े car showroom भी हम लेने वाले। वैसे मैं सोच रहा था कि यहाँ पर हमें car showroom के अलावा एक बाइक शोरूम भी ले लेना चाहिए ना, जिसमें भाई हम के टी एम बाइक जैसी बाइक को रखें और भी काफ़ी नई नई बाइकें आई है मार्केट में, उनको भी हम अपने car showroom में रख सकते हैं और उनसे भी हम ना काफ़ी ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। फिलहाल तो भाई हमें फटाफट से जाना है लेस्टर के ऑफिस, क्योंकि वो तो भाई पागलों की तरह मुझे फ़ोन कर ही जा रहा है। पता नहीं क्या बात हो गई है उसकी, वो मुझे इतना ज़्यादा फ़ोन क्यों कर रहा है। Franklin और Trevor को भी भाई फ़ोन कर रहा है वो पागलों की तरह, तो पता नहीं क्या बात होगी यार, तो वहीं जाके पता लगेगा कि वो इतना ज़्यादा क्यों डरा हुआ है। लगता है भाई यहाँ पर पार्टी को लेके कुछ उसे प्रॉब्लम होगी होगी या फिर किसी उसकी लड़ाई होगी होगी, पता नहीं यार मुझे नहीं क्या हो गया।
You got lucky, buddy.
एक तो भाई यहाँ पर लेस्टर डरता भी इतना ज़्यादा है ना कि अगर उसको किसी ने भाई हल्का सा ना धक्का भी दे दिया तो भाई वो मेरे को फ़ोन कर देता है कि भाई Michael यार मेरे को एक बंदा परेशान कर रहा है, उसको बस फटाफट से ख़त्म करना है। तो इतना ज़्यादा वो डरता है, तो पता नहीं क्या बात होगी। तो फटाफट चलते हैं लेस्टर के ऑफिस और देखते हैं भाई, क्या पता भाई यहाँ पर वो प्रैंक तो नहीं कर रहा मेरे साथ क्या। ऐसा हो सकता है कि भाई यहाँ पर वो मेरे को डराने के लिए प्रैंक कर रहा हो ताकि मैं फटाफट से उसके ऑफिस में पहुँच जाऊँ, क्योंकि आपको पता ही है Michael हर जगह कितना ज़्यादा लेट पहुँचता है, इसलिए भाई क्या पता उन्होंने मुझे पहले पहुँचाने के लिए ये ड्रामा करा हो, पता नहीं भाई क्या होगा। तो फटाफट चलते हैं लेस्टर के ऑफिस। तो गाइस भाई यहाँ पर हम पहुंचने वाले हैं लेस्टर के ऑफिस, लेकिन भाई यहाँ पर लेस्टर तो लेस्टर, Franklin भी अब काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका है। लेकिन एक मिनट भाई, ये किसकी गाड़ी है? ओ माय गॉड, कहीं ये लेस्टर की गाड़ी तो नहीं है भाई, ये तो रेंज रोवर है ना। ओ वो भी ग्रीन रंग की, क्या बात है भाई, एकदम मस्त लग रही है। मुझे लगा नहीं था भाई लेस्टर कोई ऐसी गाड़ी लेगा यार, मेरे को लगा था लेस्टर कोई यहाँ पर छोटी मोटी गाड़ी ले लेगा, लेकिन भाई उसने तो मेरे को सरप्राइज ही कर दिया। और ये है हमारी Franklin की गाड़ी, लेकिन क्या यहाँ पर Trevor नहीं आया क्या अभी तक? Trevor की गाड़ी तो मुझे कहीं दिख ही नहीं रही। एक मिनट, यहाँ पर Franklin की गाड़ी है, लेस्टर की गाड़ी है, या फिर वो कहीं Trevor की गाड़ी तो नहीं है क्या? और लेस्टर की गाड़ी चोरी चकारी तो नहीं होगी, इसलिए वो घबरा तो नहीं गया? पता नहीं क्या मामला है। फटाफट चलते अंदर की तरफ के। ओ ओ भाई साहब, यहाँ पर तो दोनों के दोनों फोन पे लगे हुए हैं, लेकिन किससे बात कर रहे हैं? ओ भाई यहाँ पर पार्टी का बंदोबस्त देखो क्या क्या रखा हुआ है, दारू ही दारू रखी हुई है। लगता है भाई आज काफी ज्यादा धूमधाम से पार्टी करने वाले।
एक मिनट, ये बात किससे कर रहे दोनों? हाँ यार ये दोनों पागल के पागल ही रहेंगे। मतलब भाई यहाँ पर लेस्टर और Franklin इसलिए परेशान हो रहे हैं क्योंकि भाई Trevor ना अभी तक पार्टी में नहीं आया है और भाई जब ये उसे फ़ोन कर रहे हैं ना तो उसका फ़ोन स्विच ऑफ बता रहा है। मतलब भाई ये भी कोई घबराने की बात है क्या? इन दोनों को पहले भी पता है कि Trevor कितना ज़्यादा पियक्कड़ बंदा है। वो भाई यहाँ पर पी के या नशे में कहीं धुत पड़ा होगा, उसका फ़ोन भी क्या पता कहीं गुम गया होगा, कुछ भी हो सकता है। लेकिन भाई यहाँ पर ये दोनों तो ऐसे डर गए जैसे कि भाई यहाँ पर किसी ने Trevor को किडनैप ही कर लिया हो। मतलब ये भी कोई डरने वाली बात है क्या? फिलहाल भाई यहाँ पर लेस्टर है ना उसे काफ़ी टाइम से फ़ोन कर रहा है, सुबह से ट्राई कर रहा है, लेकिन भाई फ़ोन उसका लग ही नहीं रहा है, उल्टा स्विच ऑफ पड़ा हुआ है काफ़ी टाइम से। तो लेस्टर कह रहा है भाई एक बार ही ना हम उसके घर जाके चेक कर लेते हैं कि क्या मामला है, क्या पता भाई Trevor किसी बड़ी मुसीबत में हो, ठीक है, ऐसा लेस्टर कह रहा है। तो मैं भी कह रहा हूँ चलो भाई चल जाते हैं क्योंकि यार दोस्त का मामला है, दोस्त के मामले में बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेंगे। तो भाई हम जा रहे हैं लेस्टर के गाड़ी में बैठ के, क्योंकि मैं इसकी टेस्ट ड्राइव करने वाला हूँ कि गाड़ी ये कितनी ज़्यादा बढ़िया है। वैसे दिखने में तो ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, चलाने में देखते भाई ये गाड़ी कैसी है। लुक देख रहे हो भाई गाड़ी की कितनी ज़्यादा अल्टीमेट लग रही है। एक काम करते थोड़ा स्पीड, ओ भाई साहब इसकी तो भाई ग्रिप भी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है और पिकअप भी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है। तो गाड़ी तो ओवरऑल मैं बोलूँगा एकदम ही दमदार ली है लेस्टर ने, उसके हिसाब से गाड़ी तो भाई एकदम। एक मिनट भाई, इसके अलॉय व्हील देख लो कितने ज़्यादा खतरनाक है भाई, क्या बात है भाई। इसके एलो व्हील के जो रिम है ना वो भाई बड़ी तेजी से घूमते हैं, अगर आप भाई गाड़ी को स्लो भी चलाओगे तो। ये बात तो मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी, मतलब इस तरह के ना जो एलो व्हील मैंने आज तक नहीं देखे, कितने ज़्यादा अल्टीमेट लग रहे हैं भाई। मतलब भाई क्या बात है इस गाड़ी की। फिलहाल भाई मेरे को तो बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है Trevor के घर जाने के लिए, क्योंकि यार ऐसा वो ना भाई दो तीन बारी भी कर चुका है, दो तीन बारी क्या, वो ज़्यादातर ऐसा यही करता है कि भाई हफ्ते हफ्ते तक भाई हमसे बात नहीं करता है और दारू पी के ना कहीं नशे में धुत पड़ा रहता है। पर पता नहीं आज यहाँ पर लेस्टर को क्या ऐसा हो गया कि उसको यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ लग रही है। तो मैं भी यार यहाँ पर ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा क्योंकि यार दोस्ती का मामला है, दोस्ती के लिए तो भाई हम हर वक्त रेडी है। अब भाई यहाँ पर लेस्टर को चाहे ये हल्का सा लग रहा हो कि उसकी जान को खतरा है, तो एक बार जाने में बुराई क्या है, ठीक है। और वैसे भी हमारे पास कौन सा और कोई काम है, तो हम तो वैसे भी पार्टी तो करने वाले थे। तो अब Trevor को ढूंढ के उसके घर में पार्टी करेंगे, लेकिन आज पार्टी तो हम ज़रूर करेंगे चाहे जो मर्जी हो जाए। तो फटाफट से चलते भाई हम यहाँ पर अपने Trevor के घर और देखते भाई वो कहाँ पर मर रहा है, ठीक है, घर पे है कि कहाँ पर है। अगर कहीं नाली में पड़ा होगा ना तो भाई मैं तो उसको बिल्कुल भी नहीं चखने वाला हूँ, ये हमारे लेस्टर और Franklin चखेंगे उसको, क्योंकि भाई यहाँ पर वो ना काफ़ी बारी यही करता है, नशे में पता नहीं कहाँ पर धुत पड़ा होता है और हम उसको लेके आते हैं और उसको भाई घर में ड्रॉप करते हैं। तो इस बारी तो मैं ये नहीं करूँगा, इस बार ये दोनों के दोनों यही काम करेंगे। तो फटाफट चलते हैं भाई यहाँ पर हम हमारे Trevor के घर।
तो गाइस भाई यहाँ पर हम फाइनली पहुंच चुके हैं Trevor के घर की तरफ और यहाँ पर भाई हम देखेंगे कि Trevor भाई हमारे फ़ोन का जवाब क्यों नहीं दे रहा है और यहाँ पर भाई Trevor पार्टी में भी क्यों नहीं आया, ठीक है। वैसे मुझे लगता नहीं यहाँ पर Trevor के साथ कुछ खास हुआ होगा, क्योंकि Trevor भाई काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बंदा है। तो एक मिनट भाई साहब, ये खून किसका इतना सारा? ओ भाई साहब यहाँ पर तो इतना ज़्यादा खून लगा हुआ है, पक्का भाई यहाँ पर Trevor की किसी ना किसी से लड़ाई हुई होगी। और भाई यहाँ पर आप खून देखो कितना ज़्यादा लगा हुआ है भाई, यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर लगता है Trevor की किसी से लड़ाई हुई होगी और वो भाई Trevor को यहाँ पर लेके आया होगा या फिर Trevor किसी को यहाँ पर लेके आया होगा और उसको बहुत ज़्यादा पेला होगा। तो खून तो भाई यहाँ पर काफ़ी कुछ लगा है, इससे हमें एक चीज़ तो पता लग चुकी है कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। या तो फिर Trevor ने किसी को भाई बहुत बुरी तरीके से मारा हुआ है, या तो फिर यार Trevor को किसी ने बहुत बुरी तरीके से मारा हुआ है। अब इन दोनों में से कोई ना कोई बात तो हो सकती है। मतलब भाई यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है भाई, हमें पता लग चुका है। खून इतना ज़्यादा उसके घर में लगा हुआ है तो लड़ाई तो पक्का उसकी हुई होगी। और हमें ये भी नहीं पता कि ये जो खून है किसका है, ये खून Trevor का है या फिर किसी दूसरे इंसान का। मेरे को तो लगता है भाई यहाँ पर ना Trevor भाई अपने दोस्त के साथ पार्टी कर रहा होगा अपने घर में और भाई उन दोनों के बीच लड़ाई होगी होगी। इस बीच भाई Trevor ने अपने दोस्त को इतना मारा इतना मारा कि वो मर गया होगा और भाई यार सारा का सारा खून उसके घर में फैल गया होगा। और Trevor फिर डर के मारे भाई यार उसकी बॉडी को कहीं ठिकाने लगाने चला गया होगा और शायद वहीं पर बेहोश कुछ हो गया होगा। ऐसा कुछ भी हो सकता है कि वापस वो अपने घर क्यों नहीं आया, ये सोचने की बात है। और अगर भाई यहाँ पर इतना बड़ा कांड होता ना तो भाई वो हमको फ़ोन तो ज़रूर करता, लेकिन उसका फ़ोन तो भाई क्या ही आएगा, उसका फ़ोन तो भाई स्विच ऑफ ही दे रहा है। फिलहाल भाई हम जा रहे आगे की लोकेशन की तरफ, जहाँ पर भाई उसके कुछ दोस्त रहते हैं, तो वहाँ जाके हम देखेंगे, उनसे बात करेंगे कि उन्हें Trevor के बारे में क्या कुछ पता है। तो गाइस भाई यहाँ पर हम पहुँचने वाले हैं Trevor के दोस्त के पास। Trevor यहीं पार्टी शार्टी करता है। तो एक मिनट भाई साहब, यहाँ पर तो इनका भी मर्डर हो रखा है भाई। यहाँ पर हो क्या रहा है भाई, सबके सब मरे हुए क्यों दिख रहे हैं मुझको? देख लो भाई यहाँ पर ये लोग भी मरे हुए और ये Trevor के दोस्त है। तो मेरे ख्याल से क्या इन सबके बीच लड़ाई हुई? एक मिनट भाई, यहाँ पर हो क्या रखा है भाई, सबके सब भाई यहाँ पर मरे हुए हैं और Trevor ही एक ऐसा इंसान है जो भाई अभी फरार है। तो क्या पता भाई ये सब यहाँ पर पार्टी शार्टी कर रहे होंगे और Trevor की भाई यहाँ पर इनसे लड़ाई होगी होगी और उसके बाद भाई यार Trevor इन सबको मार के यहाँ से भाई वो भाग गया हो कहीं। ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि आपको तो पता ही है Trevor का गुस्सा कितना ज़्यादा है। शायद भाई यहाँ पर ना उनकी यार इनसे बहस होगी होगी और Trevor ने इन सबको मारा भाई गोलियों से और मेरे ख्याल से उसको भी थोड़ी चोट लगी होगी, इसलिए भाई वो घर गया था, घर से पैसे वैसे चक्के होंगे, गाड़ी में बैठा होगा और वहाँ से निकल गया होगा। तभी भाई उसके घर में उसका खून भी लगा था और वहाँ पर कोई लाश भी नहीं थी।
शायद ऐसा हुआ होगा क्योंकि भाई यहाँ पर देख लो सबके सब लोग मरे हुए, इनकी गाड़ी वाड़ी भी किसी ने फोड़ दी है। तो भाई हमें को भी यहाँ से निकलना चाहिए, इससे पहले भाई यहाँ पर कोई पुलिस वगैरह ना आ जाए, ठीक है। तो यहाँ से निकलना हमारे लिए बेस्ट होगा। लेकिन भाई हमें कुछ भी नहीं पता है कि Trevor कहाँ है, उसके साथ क्या हुआ है। हमें बस इतना पता है कि Trevor मुश्किल में पड़ सकता है। मेरे को तो लगता है भाई Trevor की ना यहाँ पर किसी से बहुत तगड़ी लड़ाई हुई है, कुछ ना कुछ तो ऐसा हुआ है जिससे भाई वो डर चुका है और डर के ना कहीं छुप चुका है। तो हमें भाई उसे ढूंढना होगा, उसे समझाना पड़ेगा, देखना पड़ेगा भाई यहाँ पर वो बड़ी मुसीबत में ना फंस जाए। तो देखते भाई यहाँ पर फटाफट से चलते हैं हम अपने घर की तरफ। लेकिन भाई यहाँ पर मुझे ना एक बात बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही है कि Trevor भाई कोई छोटा मोटा इंसान नहीं है, वो ऐसा डरपोक इंसान नहीं है कि भाई यहाँ पर वो किसी को मार के ना कहीं अंडरग्राउंड हो जाए। वो भाई यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बंदा है। लेकिन भाई यहाँ पर पता नहीं वो क्यों छुप रहा है और किससे छुप रहा है, क्योंकि यार ये उसने पहली बार तो किसी को नहीं मारा है। ऐसे तो भाई यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को मार चुका है। और भाई सौ बात की एक बात, अगर भाई उसके साथ कोई हादसा हुआ है या कुछ भी ऐसा हुआ है तो वो भाई यहाँ पर हमको ना ज़रूर बताता, वो हमें फ़ोन करके ज़रूर बताता कि उसके साथ यहाँ पर क्या हो रहा है। लेकिन उसने ऐसा कुछ नहीं करा। तो भाई मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या हो रहा है, Trevor के साथ क्या चल रहा है। तो गाइस भाई यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं लेस्टर के ऑफिस, लेकिन भाई यहाँ पर मेरा दिमाग तो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि भाई मैं क्या करूं। मतलब भाई यहाँ पर मैं Trevor को ढूंढूं कि ना ढूंढूं, अगर हम Trevor को ढूंढे तो कौन सी जगह में ढूंढे, मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। एक तो भाई यहाँ पर उसके दोस्तों का भी मर्डर हो चुका है, अब ये नहीं पता भाई ये मर्डर हमारे Trevor ने करा है या फिर किसी और ने करा है। बस मुझे इतना पता है कि Trevor कोई बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाला या फिर फंस चुका है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता है। अगर भाई Trevor के साथ कुछ बुरा हो रहा था तो भाई उसने हमें यहाँ पर फ़ोन तो ज़रूर करना चाहिए था, लेकिन भाई उसने हमें यहाँ पर कोई भी फ़ोन नहीं करा। तो पता नहीं भाई यहाँ पर Trevor के साथ क्या हुआ है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता। या फिर मुझे लगता है भाई Trevor ने ना यहाँ पर कोई बहुत बड़ा कांड करा है जिससे भाई वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डर चुका है और डर के मारे कहीं पर छुप चुका है, ठीक है। फिलहाल भाई अभी मेरे को यहाँ पर किसी का फ़ोन आ रहा है तो एक बारी फ़ोन चेक कर लेते हैं कि फ़ोन, एक मिनट ये वीडियो मेरे को सेंड करी किसी ने, एक बारी चेक कर लेते हैं, क्या पता भाई ये हमारे Trevor ने वीडियो सेंड ना करी हो।
अरे भाई साहब ये तो बहुत बड़ा पंगा पड़ गया भाई। यहाँ पर हम तीनों पार्टी की तैयारी कर रहे हैं और भाई यहाँ पर Trevor को किसी ने किडनैप कर लिया और भाई उसको बहुत बुरी तरीके से पीट रहे, मतलब भाई उसको काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा है। अब हमें ये नहीं पता कि वो कौन से लोग हैं जो भाई Trevor को किडनैप करके रह गए और भाई उसको बहुत ज़्यादा मार रहे हैं भाई यार। ये तो बहुत बड़ा पंगा पड़ने वाला भाई। वो मुझे कोई आम आदमी तो लग नहीं रहे थे भाई, जिस तरह उन्होंने उसे मारा हुआ है ना भाई, वो पक्का कोई ना कोई खतरनाक गैंग होगी। लेकिन भाई हमें ये तक नहीं पता कि वो कौन सी गैंग है भाई जिन्होंने Trevor को किडनैप करा था। भाई Trevor की तो बहुत बुरी हालत कर रखी है, मतलब भाई उसको बेंच में बिठा के रखा हुआ है, उसको रस्सी से बांधा हुआ है और एक बंदा ना भाई उसको मारे जा रहा है, मारे जा रहा है भाई, उसके शरीर में इतना खून लगा हुआ है Trevor के, तब भी यार वो उसको बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहे हैं यार। भाई Trevor की तो बहुत बुरी हालत होगी होगी। हमें जल्दी यहाँ पर कुछ ना कुछ तो करना होगा। अगर भाई हमने यहाँ पर जल्दी जल्दी कुछ नहीं करा ना तो Trevor को तो भाई मेरे को लगता है वो यार मार ही देंगे, क्योंकि अब वो उसको इतना ज़्यादा टॉर्चर कर रहे हैं ना तो यार उनको वो मार भी सकते हैं। भाई साहब ये तो बहुत बड़ा पंगा होने वाला है। पता नहीं भाई वो कौन से लोग हैं यार जिन्होंने Trevor को यार इतने बुरे तरीके से मारा हुआ है। हमें बहुत जल्दी कुछ ना कुछ तो करना होगा, लेकिन भाई हमें बिल्कुल भी नहीं पता कि Trevor अभी फ़िलहाल कहाँ पर है यार। सबसे बड़ा पंगा तो ये है, अगर हमें पता होता Trevor कहाँ पर है ना तो भाई यहाँ पर हम ना उन गैंग से कोई ना कोई तो डील कर ही लेते, जैसे तैसे करके Trevor को बचा के लेके आ जाते। लेकिन भाई हमारे पास बिल्कुल भी क्लू नहीं है कि वो अभी फ़िलहाल कहाँ पर है। भाई ये तो बहुत बुरा कुछ होने वाला है। मेरे ख्याल से यार आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो लोग मेरी वीडियो को पहली बारी देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि आने वाली वीडियो ना मैं कह रहा बहुत बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाली है। तो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। बाकी मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में हम Trevor को पक्का बचा के लाएंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।